दोस्तों नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का Study with Gyan Prakash में। अगर आप किसी प्रतियोगी परीक्षा की तैयारी कर रहे होंगे तो आपने देखा होगा कि अक्सर दो सर्टिफिकेट ऐसे होते हैं कंप्यूटर के जिनके बारे में जिक्र किया जाता है लगभग हर वैकेंसी में। वर्तमान में सिपाही भर्ती चल रही है उत्तर प्रदेश में, उसमें भी जो अर्हता मांगी गई वो मांगी गई है इंटरमीडिएट पास, लेकिन अधिमानी अर्हता के रूप में ओ लेवल सर्टिफिकेट को भी रखा गया है। यानी कि अगर आपके पास N I E L I T संस्था के द्वारा दिया गया ओ लेवल का सर्टिफिकेट है तो आपके चयन में आपको वरीयता दी जाती है। इसी के साथ कुछ और भी परीक्षाएं होती हैं जिसमें ट्रिपल सी का कोर्स मस्ट माना जाता है। खासतौर से U P triple S C की जितनी भी परीक्षाएं होने जा रही हैं उसमें ट्रिपल सी अनिवार्य रूप से मांगा ही जाता है। जूनियर असिस्टेंट वगैरह की जो पोस्ट आती है उसमें ट्रिपल सी आपसे मांगा जाता है। फ्रेंड्स, मैं यहाँ पर एक बात आपसे और भी क्लियर करना चाहता हूँ कि N I E L I T संस्था के द्वारा दिया गया ओ लेवल और ट्रिपल सी जो सर्टिफिकेट होता है इसकी वैल्यू कुछ अलग ही होती है। कई सारी परीक्षा संस्थाएं ऐसी भी हैं जो लोग सिर्फ N I E L I T के ओ लेवल को ही सर्टिफिकेट मानते हैं, बाकी को वो वरीयता नहीं देते हैं। दो हज़ार चौदह में समीक्षा अधिकारी परीक्षा में ऐसा हो चुका है जब बहुत बड़ी संख्या में लोग चयनित होने के बाद भी बाहर कर दिए गए थे। तो मैं आपको यहाँ पे बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप बहुत कम समय में और घर बैठे और बहुत कम पैसे में आप इन दोनों डिग्रियों को हासिल कर सकते हैं। और दूसरी बात ये फ्रेंड्स कि ये दोनों डिग्री आपके पास अवश्य ही होनी चाहिए अगर आप किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो। ऑफिशियल Website अगर हम लोग खोलते हैं N I E L I T की, तो उस पर जो है स्टूडेंट जोन में जब आप जाते हैं तो आपको कोर्सेज दिखाई देता है। कोर्सेज में सबसे ऊपर अगर आप जाते हैं तो यहाँ पर लिखा लिखा आपको मिलता है digital literacy courses, short form में इसे डी एल सी भी कहा जाता है। इस पर आप क्लिक करते हैं तो जन सामान्य की जागरूकता के लिए जो कोर्स चलाए जा रहे हैं N I E L I T के द्वारा, वो कोर्सेज आपके सामने ओपन हो जाते हैं। इनमें कौन कौन से कोर्स हैं मैं इसके बारे में आपको बता देता हूं। इसमें है ए सी सी है, बी सी सी है, ट्रिपल सी है, ट्रिपल सी प्लस है और ई सी सी है। इसमें जितने भी कोर्स आपकी स्क्रीन पर दिख रहे हैं फ्रेंड्स, इसमें कोई भी कोर्स ऐसा नहीं है जो कि आप मतलब घर बैठे नहीं कर सकते हैं। इसमें से अगर हम लोग ए सी सी और बी सी सी के बारे में बात करें तो ये कोर्स इतने काम के नहीं हैं और इसकी डिमांड भी बहुत कम होती है। बात शुरू होती है triple C, triple C plus और ई सी सी से। मैं आपको यहाँ पर एक बात और भी स्पष्ट कर देना चाहता हूँ कि ट्रिपल सी और ट्रिपल सी प्लस और ई सी सी तीनों कोर्सेज में सबसे कम सिलेबस और सबसे कम समय में ट्रिपल सी को पूरा किया जा सकता है। अगर आपने ट्रिपल सी प्लस किया है तो ये भी ट्रिपल सी के इक्विवेलेंट है। मतलब अगर आप ई सी सी करते हैं ये काफ़ी एडवांस होता है, लगभग आठ महीने का कोर्स है। ट्रिपल सी प्लस लगभग छः महीने का कोर्स है और ट्रिपल सी ये लगभग तीन महीने का कोर्स है।
इसके आगे व्यू डिटेल्स पे आप क्लिक करिए तो आपको दिखाई देगा कि ये कितने मतलब कि टाइम में कंप्लीट किया जा सकता है। ट्रिपल सी क्या है इसके बारे में यहाँ पे बताया गया है। This courses is design to aim at imparting a basic level I T literacy program for the common man, यानी कि सामान्य व्यक्ति की कंप्यूटर जागरूकता के लिए इस प्रोग्राम को बनाया गया है। ठीक है, इसमें एलिजिबिलिटी जो होती है वो कुछ भी नहीं होती है, यानी कि आप हाई स्कूल अगर पास हैं तो आप इस कोर्स को कर सकते हैं। कुल मिला के अस्सी घंटे का ये कोर्स है। ठीक है, और इसमें थियरी होती है पच्चीस घंटे की, पाँच घंटे का ट्यूटोरियल और प्रैक्टिकल के लिए पचास घंटे रखे गए हैं। और इसको आप घर बैठे अप्लाई करके आप खुद कर सकते हैं। सारी जानकारी आपको वेबसाइट से मिल जाएगी। और रही बात प्रैक्टिकल और ट्यूटोरियल की, तो इंस्टीट्यूट का पता भी आपको वेबसाइट से पता चल जाएगा। आप वहां पे जाके अपनी सुविधा के अनुसार अपना ट्यूटोरियल और प्रैक्टिकल आप वहां पे जाके सीख सकते हैं। थियरी आप यहीं पर पढ़ सकते हैं। ठीक है, तो फ्रेंड्स अगर आप इस कोर्स को करते हैं तो निश्चित रूप से देखिए, अगर आप जनवरी एग्जाम में शामिल होना चाहते हैं तो एक से तीस नवंबर के बीच में आपको अप्लाई करना होगा। वर्तमान समय की हम बात करें तो अगर आप एक से लेकर तीस जनवरी के बीच में अगर आप अप्लाई करते हैं तो आप मार्च वाले एग्जाम में शामिल हो सकते हैं। ठीक है, इसके बाद ये हम बात करते हैं ओ लेवल की, जो कि दूसरा कोर्स है। तो उसके बारे में आपको जाना होगा नॉन फॉर्मल कोर्सेज में। ओ लेवल का कोर्स एक डिप्लोमा कोर्स है, तो ये एक नॉन फॉर्मल कोर्स है, ये जन सामान्य के लिए नहीं बनाया गया है। आपकी स्क्रीन पर इसमें O level, A level, B level, C level, C H M O level और M A T O level का कोर्स दिखाई दे रहा है। ये सारे कोर्सेज आप घर बैठे कर सकते हैं। इसमें ओ लेवल का कोर्स काफ़ी अच्छा माना जाता है। ठीक है, इसके सिलेबस के बारे में अगर आप जानना चाहते हैं तो आगे आप क्लिक कर सकते हैं। ठीक है, इस पर जैसे ही आप क्लिक करते हैं आपके सामने पेज ओपन हो जाता है और इसमें आपको सारी जानकारी मिल जाती है कि ओ लेवल में क्या होता है, रिवाइज सिलेबस क्या है, डोएक सोसाइटी क्या है, डोएक का स्कीम क्या है और डोएक o level courses क्या है, प्रैक्टिकल क्या होता है, प्रोजेक्ट क्या होता है। तो मैं आपको बताना चाहता हूं फ्रेंड्स कि इसमें जो है ये एक साल का कोर्स होता है जो कि दो सेमेस्टर में पूरा किया जा सकता है। अगर आप चाहें तो चारों पेपर, इसमें चार पेपर होते हैं। पहला पेपर होता है I T tools and business systems का, दूसरा पेपर होता है internet technology and web designing का, तीसरा पेपर होता है programming and program solving through C language. ये तीनों ही जो पेपर होते हैं ये कंपलसरी फॉर ऑल स्टूडेंट्स होते हैं। लेकिन जो चौथा पेपर होता है उसमें से तीन पेपर में से आपको एक पेपर का विकल्प चुनना होता है। Applicant of dot net technology, दूसरा पेपर होता है इंट्रोडक्शन ऑफ मल्टीमीडिया और तीसरा है introduction to I C T resources. सबसे आसान माना जाता है इसमें introduction to I C T resources. तो एम वन, एम टू और एम थ्री ये जो कंपलसरी पेपर हैं। उसके बाद introduction to I C T resources, इसको लेके बहुत सारे अभ्यर्थी ओ लेवल का कोर्स अपना कंप्लीट कर लेते हैं। ठीक है, तो मैं आपको ये भी बता देता देना चाहता हूँ कि अगर आप चाहें तो इस कोर्स को न्यूनतम छः महीने में पूरा कर सकते हैं, यानी कि एक साथ चारों पेपर देके आप छः महीने में इस कोर्स को कंप्लीट कर सकते हैं। और अगर आपके पास समय नहीं है और आप धीरे धीरे इस कोर्स को करना चाहते हैं तो हर सेमेस्टर में एक एक पेपर को आप क्लियर करते हुए आगे बढ़ें। तो इस तरीके से थोड़ा समय अधिक लगता है, लगभग दो साल में आप इस कोर्स को कंप्लीट कर पाएंगे। एक बात और भी क्लियर कर देना चाहता हूँ, वो ये कि अगर आप मान लीजिए पेपर को क्लियर नहीं कर पाते हैं तो अधिकतम आपको छः वर्ष का समय मिलता है। सिर्फ आपको परीक्षा की फीस जमा करनी होगी और फिर आप परीक्षा दे सकते हैं। चारों पेपर देने के बाद आपको गुजरना होता है एक प्रैक्टिकल क्लास से, ठीक है। और जो प्रैक्टिकल का क्लास होता है उसमें कुछ होता नहीं है। अगर आप घर बैठे इस कोर्स को कर रहे हैं तो आपके प्रवेश पत्र में एक संस्था का नाम बताया जाएगा, उस संस्था पर जाकर आपको अपना प्रैक्टिकल पूरा करना होता है, यह थ्योरेटिकल होता है। The practical examination will be based on the syllabus M one, M two, M three and M four modulus of O level courses. चारों पेपर क्लियर होने के बाद, प्रैक्टिकल क्लियर करने के बाद फिर एक प्रोजेक्ट होता है, लेकिन वर्तमान समय प्रोजेक्ट को हटा दिया गया है, अब यहाँ पर सिर्फ वाइबा कर दिया गया है। ठीक है, तो इस तरीके से आप जो है इसको पूरा कर सकते हैं। कैसे आप करेंगे इसमें आवेदन, इसके लिए चलिए मैं आपसे बताता हूं। मैं आपको सबसे पहले तो आप students dot N I E L I T dot G O V dot in पर आप जा सकते हैं। ठीक है, उसके बाद राइट साइड में आप यहाँ पे आइए, ऑनलाइन अप्लाई ऑनलाइन पे आपको आपको क्लिक करना है और इसको क्लिक करने के बाद आपके सामने वो सारे कोर्सेज दिखने लगते हैं जिसमें आप अप्लाई करना चाहते हैं। अगर आप ओ लेवल में अप्लाई करना चाहते हैं तो आप ओ लेवल को सिलेक्ट कीजिए। अगर आप ट्रिपल सी में अप्लाई करना चाहते हैं तो आप ट्रिपल सी को सिलेक्ट कीजिए। फीस के बारे में बता देता हूँ आपको फ्रेंड्स कि अधिक से अधिक अगर आप ट्रिपल सी का कोर्स करना चाहते हैं तो अगर आप घर बैठे करेंगे तो अधिक से अधिक छः सात सौ रुपये आपकी फ़ीस आएगी। और ओ लेवल में भी प्रति पेपर पाँच से छः सौ रुपये के बीच में आपको देना पड़ता है, मतलब मिला के दो हज़ार रुपये के आसपास ओ लेवल में और एक हज़ार के आसपास ट्रिपल सी की में आप कर सकते हैं। जबकि यही कोर्स अगर आप किसी संस्था से करते हैं तो लगभग तीन हज़ार रुपये ट्रिपल सी के लिए और लगभग पंद्रह से तीस हज़ार रुपये ओ लेवल के लिए आपको देने होते हैं। पूरी जानकारी के लिए इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने दोनों कोर्सेज के लिए, ट्रिपल सी के लिए भी और ओ लेवल के लिए भी दो वीडियोस डिटेल में बनाए हैं। अगर आप आवेदन करना चाहते हैं तो दोनों वीडियोज़ को आप देख सकते हैं अपनी सुविधा के अनुसार जिस कोर्स में आप एडमिशन लेना चाहते हैं।
उस कोर्स में के लिए आप पूरा वीडियो देखिए और आपको सब कुछ क्लियर हो जाएगा। इसके बाद भी आपके सामने कोई प्रॉब्लम है तो फ्रेंड्स उसको आप कमेंट बॉक्स में हमसे पूछ सकते हैं, या फिर आप study with Gyan Prakash dot com पर जाके इन कोर्सेज के लिए जो वीडियो बनाए गए हैं, जो टॉपिक्स हैं, उसके नीचे भी आप कमेंट कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। अगर आप इस कोर्स को करेंगे तो डेफिनेटली आपके करियर को एक नई ऊंचाई मिलेगी। वीडियो पसंद आया तो लाइक करना मत भूलिएगा, और अगर आप पहली बार देख रहे हैं तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लीजिएगा, नहीं तो आगे के जो हमारे डिस्कशंस होंगे वो आपके फीड पर शो नहीं होंगे। तो इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत। दोनों वीडियोज़ के लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में।